ड्रामा, लड़ाई और रोना धोना, इन एलिमेंट से ही तो Bigg Boss का जो घर है वो कंप्लीट होता है। आप पिछले सीजन की ही बात ले लीजिए, जरा सोच के देखिए कि घर में अगर अर्चना गौतम ना होती तो क्या मजा आता, या फिर अगर Bigg Boss 15 में प्रतीक सहजपाल और साथ ही नेहा भसीन जैसे कैरेक्टर्स मिर्च मसाला डालने के लिए ना होते तो क्या उतने ही चाव से हम सीजन 15 देखते? नहीं ना। इस बार भी Abhishek Kumar और Vicky Jain ऐसे ही कैरेक्टर्स रहे हैं शो के अंदर जो ये एलिमेंट दे पाए हैं। साथ ही विक्की भैया का गेम प्लान, जो उसकी जगह उन्होंने जो माइंड प्लान खेला है वो भी काम किया है। खैर, इस सीजन तो एक और चीज काफी ज्यादा वायरल हुई है कंटेस्टेंट्स के साथ साथ, जो कि है अंकिता और विक्की की लड़ाई और एक्ट्रेस की सास के उन बातों पर मारे हुए ताने। इन चीजों के अलावा अब Rohit Shetty ने भी शो के अंदर आकर विक्की को लेकर बड़े खुलासे किए हैं जो कि इस वक्त काफी ज्यादा वायरल हो रहे हैं। तो चलिए जानते हैं कि आखिर क्या है ये पूरा माजरा। Bigg Boss 17 के लेटेस्ट एपिसोड में Rohit Shetty आए थे और आने के साथ ही उन्होंने धमाका ही मचा दिया। Rohit Shetty ने ना सिर्फ टॉप 5 कंटेस्टेंट से कुछ टफ सवाल पूछे बल्कि उन्हें उनकी रियल गेम को लेकर आईना भी दिखा दिया। यही वजह है कि सोशल मीडिया पर रोहित की काफी तारीफ हो रही है। इसके अलावा रोहित ने सभी के साथ मस्ती भी की। उन्होंने Ankita Lokhande को ये तक बता दिया कि विक्की शो से बाहर जाकर पार्टी कर रहे हैं अपने घर के अंदर। रोहित कहते हैं कि विक्की भैया बाहर पार्टी कर रहे हैं, वो भी सना खान, आयशा खान, ईशा, एक और एक और लड़की के साथ। वो कहते हैं कि पार्टी कर भी सब अपने घर में ही रहे हैं। अंकिता रोहित की बात सुनकर हैरान हो जाती हैं और कहती हैं कि मैं उसे छोड़ूंगी नहीं, और अंकिता का ये स्टेटमेंट सुनकर सब हंसने लगते हैं। बता दें कि हाल ही में जब विक्की को स्पॉट किया गया तो उनसे सना खान के भी बारे में पूछा गया था कि क्या उनकी पार्टी में सना भी आई थी, तो इस पर विक्की हंसे और कहा सना अपने घर पर है, सना जी का साथ खत्म हुआ। विक्की जब घर से बाहर निकले तो अंकिता ने उन्हें पहले ही वार्निंग दे दी थी कि वो बाहर जाकर पार्टी नहीं करेंगे। वो बोलती है कि मैं आकर देखूंगी कि तूने पार्टी तो नहीं की। हालांकि घर से जाते ही विक्की ने सबसे पहले दोस्तों और परिवार वालों के साथ पार्टी की थी। वहीं अंकिता शो में बोलती दिखी कि वो घर जाकर सीसीटीवी चेक करेंगी कि कहीं विक्की घर में पार्टी तो नहीं कर रहे थे। हालांकि इस सब के बाद अंकिता अभिषेक से बात करते हुए भी नजर आती हैं और ये कहते नजर आती हैं कि विक्की नहीं करेगा, वैसे भी हमारे घर में ऐसे कोई भी नहीं आता, लेकिन उन्हें क्या पता कि विक्की भैया ने तो जाते ही खूब सेलिब्रेशन किया है। खैर, आप सब भी कमेंट सेक्शन में कमेंट कर इस पूरे वीडियो पर अपने व्यूज जरूर शेयर कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की छोटी और बड़ी तमाम खबरों की जानकारी के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ news nation पर। धन्यवाद।